दुर्ग की ग्राम पीसे गाउं में गायतरी परिवार दवारा आयोजित किया गया 108 वेदिये सामोहिक सुक्ष मयज्य का आयोजित किया गया बसंत पंचमी की पावन औसर पर आध्यात्मिक प्रयोग के रूपमे आयोजित किये गये इस यग्य में सुरुजन शील युवा वो महिला मंडल के सदस्य सामिल हुए शिवनात नदी के तड़ पर आजित हुए 108 वेदी सामुहिक सुष्म यग्य की जानकाई देते हुए गयत्री परिवार के डॉक्टर एन के सिन्हा ने कहा कि ये यग्य बहुत ही कम समय में किया जाने वाला यग्य है उन्होंने ये भी कहा कि इस यग्य में गोबर का दिया हवनगी, कपूर, आधार, गुड, होमदानी के अशकता होती है जिससे दिविता, सुगंधित, बातवरन बन जाता है गोर तरफ है कि दुर को भिलाए उपजोन द्वारा संचाली तनीती सुख्षमयग्य ग्रिह अभियान को गती देने एवं नए याजकों को प्रसिक्षित करने का भी उद्देश ही रखा गया बसंत पंचमी को परंपुजी गुरुदेव पंडित शीडाम शर्मा आचारे जी का आध्यात्मिक जन्म दिवस को बोध दिवस की रूप में भी मनाया गया वहें इस 108 वेदी सामुहिक सुक्ष्म यग्य में मुख्य रूप से डॉक्टर एन के सिन्हा, प्रानेश शिविश्वास, मिनाक्षी विश्वास, रमाकान देशमुख, राजकुमार साहु वप्रेमराल देशमुख के साथ बड़ी संख्या में गयात्री परिवार के लोग इस संबन में गयात्री परिवार से जुड़े लोगों ने मीडिया की समक्ष अपने प्रतिक्रिया दी कर सकते हैं इसके लिए कि सुक्ष मयग्य को हम मुबाईल के माध्यम से करा सकते हैं उनको बता सकते हैं और यह जो है फिर उपजोन के माध्यम से इसमें युजना बनी अधरनिस्री था जिनके सभी के विचार से या योजना बनी है कि सुच्छियाद्य को हमको अजिक सती घरों में भूचाना है ताकि हमारा 36 घड़ी नहीं पूरे भारत फैल जाए है सुच्छियाद्य है और विश्वक कर लेगा अपसे भाईयों बहनों का हार्दी का भी नंदन करता हूं भाईयों बहनों दिगत पांच वर्षों से हैं हम लोग सुच्छियाद्य के नामक एक ऐसे अभ्यान में लगे हैं जिसके द्वारा घर घर कायत्री और यगे को पहुचाया जा सकता है एक ऐसी पद्धती है जिसके द्वारा मात्र 10 से 15 मिनट में हम यगे कर सकते हैं धूब कर सकते हैं और बलिवेश्वदेव यगे अर्थात पूजन का भोग लगाना वो भी इसके मात्यम से संबभ होता है इसमें भत्वण जो ववस्था है वो एक आधार रिंग तांबे का एक ऐसा आधार चाहिए गोबर का एक ऐसा दिया चाहिए इसको हम बनाते हैं गोबर से तयार करते हैं और इसके उपर ऐसा रख दे जाता है एक धूबदानी या हवनकुंड की ववस्था हो तो उसने इसक रखने के पहले भूबदानी में तीन भूलबत्तियां भी में या नारियल तेल में डुबा करके हम यहां रखते हैं उसको प्रजुलित करके फिर यह रख देते हैं रखने के पहले हम गुबर का जो दिया है उसको भी नारियल तेल में या गौगरित में डुबा करके हम यह सब कर्मकान्ड विस्तित रूप से इसका वीडियो डॉकुमेंटरी बना करके हम रखे हैं, अगर आप इसे देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो विचार क्रांती चल्चित्र अभियान नमक हमारा यूट्यूब चैनल है, उस पर जाकर के आपको यह वीडियो मिल सक बहुती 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 शांदार यह अभियान है, आप इस यग्य को करने के पश्चात प्राणायाम करें, तो पश्चात आप धियान करें, बहुती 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 प्रयोग है, मन को बड़ी शांती मिलती है, इस अभियान को घरगर पहुँचाने के लिए हमने ब्रंभोज किट भी तैयार किया जिसमें गोबर की ये दस दिया है एक तांबे का आधार है और उप्योग कैसे करें उसका विधी पत्रक है सम्मिला करके 160 रुपे का सामान होता है लेकिन जंजन तक पहुंचे इसलिए हमने इसमें काफी छूट कर दी है जो हमारे दुर्ग में पुजा का बड़ा दुकान है वहां भी उपलब्द है सेक्टर 6 गायत्री मंदर में भी उपलब्द है और यदि आप चाहें तो बगेरा में आकर के भी ले सकते हैं और ये सारी चीजे बनाने का ट्रेनिंग इसको उप्योग करने का ट्रेनिंग श्वास गायती परिवार का एक चोटा कारिकरता हूं और हमारी पूरे टीम है जिसके द्वारा ये सब काम संचालित होता है और समुह के द्वारा ये काम हो रहा है आज बसंत पंचमी के दिन पिस्टे गाउं के जन्व सताब्दी उपवन में एक स्वार्ट वेदी सुक्ष मैग्य को अविश्कित करने के लिए और प्रचार प्रसार करने में लगे थे उनके एक व्यवस्ति टीम बना दिया जाए तो सुक्ष मैग्य प्रचार प्रकोष्ट के नाम से इस टीम को बनाने का विदिवत संचालित करने का निरने लिए अजिए निवस के लिए दुरुकसिना सिम फारुकी की रिपोर्ट